नरहो न निरास करो मन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो ये जन्म हुआ है किस अर्थ अहो समझो, जिससे ये बिर्थ नहो कुछ तो उप्युक्त करो मन को, नरहो न निरास करो मन को नमस्कार साथियों, मैं राज कुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो बच्चों आज आप पढ़ेंगे एक नया ध्याय जिसका नाम है वृत यानि सर्कल सर्कल चैप्टर का कुछ बहुत कंसेप्ट जरूरत नहीं आपको बताने की क्योंकि आपका अच्छा 10 में पहुँच चुके हैं इसके पहले का अच्छा 9 में 8 में 7 में सम्में हम आपको ब्रित्य का बेसिक पढ़ा चुके हैं अगर बेसिक नहीं आता तो कमेंट करना बता देंगे यहाँ पर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है हम वो लेके आये हैं तो इक्सरसाइज 10.1 का कोईशन करने के लिए ये तीनों बातें जरूरी हैं जो इस्क्रीन पर दिख रही है बिटा सबसे पहला है असपर्स रेखा, छेदक रेखा और असपर्स बिंदू जिसका इंगलिस भी लिखा गया है टैंजेंट लाइन, सीकेंट लाइन and पॉइंट आफ कांटेक्ट अब ध्यान से देखना दिल से बिल्कुल समझ के ठीक है सबसे पहले बात करते हैं असपर्स रेखा की असपर्स रेखा क्या होती है? इधर ए नंबर के लिए मैं फिगर बना रहा हूँ, ध्यान से देखना बिटा देखो जब कोई सरकल ऐसे बना हो, ठीक है ये सरकल ही बना है न और कोई रेखा जो इसको टच करती हुई निकले इसको टच करती हुई निकले आप समझना थोड़ा सा समझना ये ऐसे तो ये क्या है? ये है बिटा असपर्स रेखा क्या है ये? असपर्स रेखा समझ रहो ना? देखो अभी सब इसमें क्लियर हो जाएगा tension मत लेना बस थोड़ा सरू के रहो ये क्या है जिसे बोलते हैं tangent line है ठीक है इसका नाम मानलो कुछ भी हम लिक देते हैं ये भी अब देखो इसके बारे में थोड़ा detail में समझ लो फिर आगे बढ़ेंगे ये दि किसी बृत में कोई भी रेखा जो बृत को एक ही जगह पर टच करे और फीदा निकल जाए वो असपर्स रेखा या tangent line होती है इसके अलामा अभी अंतर समझोगे तब समझ में आएगा एक एक नहीं समझ में आ रहा होगा न आव आगे और देखो एक ठी एक ठी और देखो और देखो سमझना इसमें इसमें समझना बेटा ये भी क्या एक रेखा ही है जिसका नाम a भी है ये क्या कर रही है इस सरकल को अगर आप देखो ये केवल बगल ते टच कर रही थी ये डारेक्ट भोंक दे रही है चुब जा रही इसमें से न अंदर पे निकल रही न तो बेटा इनको क्या बोलते हैं पता है और आलू में अगर सुई तुम भोंक दिये चुबहो दिये तो वो छेदक रेखा हो गई छेद गया समझ गए तो ये असपर्स रेखा ये छेदक रेखा दोनों में अंतर समझ गए एक है बेटा असपर्स बिंदू जिसे बोलते हैं पॉइंट आफ कांटेक्ट पॉइंट आफ कांटेक्ट क्या होता भया पॉइंट आफ कांटेक्ट क्या होता है देखो इसमें ए बी जो है वो क्या है असपर्स रेखा है लेकिन यह जहाँ पर touch कर रहा अगर इसका नाम हम P लिख दें तो यह बिंदू जो P है वो क्या है असपर्स बिंदू है समझ गए तो यह भी इसी में आ गया बोलो सबको समझ में आया न यानि असपर्स रेखा असपर्स बिंदू और छेदक रेखा सब समझ गए जिसको इंगलिस में tangent line, second line and point of contact बोलते हैं इसको लिख लिजिए, screenshot ले लिजिए अगर कोई doubt है तो बताइए जल्दी करिए, आगे बढ़ें उसके बाद हम question पे चलते हैं, बहुँच जल्दी करें first question देखिए पहरा कि एक बृत्त की कितनी एसपर्स रेखाएं हो सकती हैं मतलब ये है साथियों कि एक जो circle है उसमें कितने tangent हो सकते हैं भई अनन्थ हो सकते हैं इनकी कोई limit नहीं है क्योंकि हम किसी भी तरफ से ऐसे इसको touch करती हुई ऐसे बृत्तें खीच सकते हैं ऐसे खीच सकते हैं ऐसे खीच सकते हैं सिर्फ चारी नहीं हो सकती ये किनारे से ही जाएगी याद रखना ठीक है तो अनन्थ हो सकती है इन्फाइनाइट हो सकती है इनकी कोई limit नहीं है ये ध्यान रहे जश्ट किनारे ही touch करती हुई जाएगी अंदर में नहीं जानी चाहिए तो ये अनन्थ हो सकती है बावु इनकी कोई limit नहीं है कुछ लोग कह रहे होंगे तीने चार होगी नहीं अनन्थ हो सकती है हम ऐसे किसी भी छोर से ऐसे खीच सकते हैं सिर्फ सर्कल में touch होनी चाहिए कि बस देखो ये दस पांच तो मैंने खुदी खीच दिया इतनी जल्दी आपको दिख रहा होगा ना हमने देखो कितनी सारी खीच दिया अभी इतनी जल्दी तो अनन्थ हो सकती ही बटा ठीक है पहले का जबाब क्या होगा अनन्थ होगा infinite ये चिन्ने ना उसका ठीक है question number second पर आगे बढ़िए दूसरा दिखाओ भई दूसरा दिखाओ जल्दी से देखो रथियों दूसरा देखने के पहले ध्यान दीजिए हम आपको सावधान करना चाहते हैं एरिटल, broadband, internet मैंने लगवाया था आप लोगों की कलास के लिए आपकी लगता लाइब कलाफे चलती थी साथ-ाथ कलासे अप्लिकेशन में और यूटूब पर अगर इनकी एक बार केबल कड़ जाती है तो ये चार-पान दिन तक कुछ नहीं सुनते हैं इसलिए आपको सावधान कर रहे हैं कि आप या आपके घर परिवार में अगर कोई ब्राडवेंड लगवाना चाहता चाहे पढ़ाई के लिए बिजनेस के उद्देश से तो एरटल का बिल्कूल ना लगवाएं अन्यता हमारे साथे 11,000 बरबाद हुए हैं अब हम इन से संपर्क नहीं करते हैं चोड़ दिया और आपके भी वरवाद होंगे ठीक है तो इसलिए ऐसा ना करें हमने बहुत कोसिस किया बहुत टाइम लास किया इनके पीछे कस्टुमर केर में काल कर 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 के ये लोग कुछ करते नहीं है भाई तो अभी देखो इसमें 8698 रुपय का बैलेंस है 325 दिन की बल्डिटी है इस क्रीन पर आपको दिख रहा है लेकिन हम हो गए परिसान इसलिए आपको साधान कर रहे हैं क्योंकि आप हमारे लिए सरफ प्रिये हैं इसके कई पार्ट है इसक्रीन पर अगर आप नीचे ध्यान से देखिए तो आपको दिख रहा होगा कहरा कि दिख तर्थानों की पूर्टी कीजिए मतलब फिलिन्दा बलेंक्स हिंदी में लिखा है मैं इसे इंगलिस में भी पढ़के सुनाओंगा आप लोग ध्यान से देखिएगा फिलिन दा बलेंक्स में क्या कहरा है फर्स्ट कोईश्चन में कहरा है कि अ टैंजेंट तू अ सर्कल इंटरसेक्ट इन डैस पॉइंट हिंदी में पढ़ लिजिये कैरा किसी व्रित को की असपर सरेखा उसे बिंदूँओं पर परतिशेद करती है बतलबं इंटरसेक्ट करती है जो टैंजेंट है वो एक सर्कल को कितने बिंदू पर परतिष्यद करती है भाई अभी सबसे पहले इसस्टार्टिंग में अगर आपने इंट्रोडक्शन देखा होगा बाबु तो यह देखो जो टैंजेंट होती है ऐसे किनारे फे जाती है एकदम किनारे फे होके जाती है एक ही जगा टच करती है एक ही जगा ना तो सिकेंड वाले का पहला क्या हो जाएगा बटा कुशन नंबर सिकेंड का हां कुशन नंबर सिकेंड का जो पहला होगा वो क्या हो जाएगा एक बिंदू पर इसमें क्या भरो ओके थिक है तो समझ गे इसका सिकेंड पार्ट देखो सिकेंड पार्ट में क्या कहरा भाया अभी समझ रहे हो ना हिंदी इंगलिस में दोनों में बताऊंगा टेंशन मतले ना हिंदी में दिख रहा है इंगलिस में मैं पढ़ रहा हूं आपको clear तो हो रहा है ना चलो आगे second part वाला तो सुनो कहरा a line intersecting a circle in two point is called a फिर डैस यानि कहने का मतलब एक बार फिर से सुन लीजिए a line intersecting a circle in two point is called यानि वो circle जिसमें कोई line दो जगां इंटरसेक्ट करें वो क्या कालाती है भाई सीधी सी बात है second कालाती है छेदक रेखा कालाती है अभी जो मैंने दूसरा चितर दिखाया था वह ही है न यानि बृतिक की दो बिंदूओं पर परतिछेद करने वाली रेखा को क्या कहते हैं छेदक रेखा कहते हैं क्या कहते हैं छे दक रेखा, इंगलीस में सीकेंट कहते हैं, सीकेंट लाइन, ठीक है, इसे 1 लिख देना इंगलीस में, इंगलिस हिंदी दोनों लेंग्वेज में मैं बताऊंगा हमारी कोशिस है UP, CBSC, राजस्थान, MP, दिल्ली बोर्ड, कोई भी बोर्ड का बच्चा है वो हर कोई पढ़ सके है ना चले अगला इसका थार्ट देखिए स्क्रीन पर देखिए क्विश्चन दो पार्ट दिख रहे थे तीफरा चवथा पाचवा सब देख लो अब ठीक है चारी तो है ना इसमें चलो ठीक है आप सबसे उपर देखो आप कहरा है एक बृत्त की फिडाट डाट समानतर रेखाएं हो सकती है मतलब एक बृत्त की वही कितनी पैरलल लाइन हो सकती है हां यही तो है ना बताइए एक बृत्त की कितनी समानतर असपर्स रेखाएं हो सकती है समानतर असपर्स रेखाएं भाया इसका आप जवाब लिख लो दो किसी भी बृत्त की दो समानतर असपर्स रेखाएं हो सकती है कितनी दो रेखाएं हो सकती है दो से ज्यादा नहीं हो सकती हैं जो समांतर भी हो और मतलब पैरलल भी हो और टैंजेंट भी हो इस तरह से किबल दो रेखाएं हो सकती हैं बना कि दिखाऊं का हो तो नहीं तो रहने दूँ कोई मतलब नहीं है अगला पेज पल्टो पोर नंबर वाला करवाऊं इसका जबाब होगा टू हिंदी में लिख लो दो आप सबको पता है कि बता हूं भाई एक सरकल खिंचलो एक ऐसे जाएगी ऐसे एक रेखा तो यह हो गई समांतर एक ऐसे ऐसे कर सकते हो दो हो सकती बस ठीक है डन अगला चलो चौथा पार्ट चौ आपन पॉइंट आफ अ टैंजेंट टू अ सरकल एंड़ आस सरकल इंच कालड़ तैस परेचर सब्सक्राइल से सुनलो यानि ब्रिद्द तृता उसकी ऐसपर्स आपर्शा दका के उभाई निश्ट बिन्दू निश्ट का मतलब होता बेटा common, ठीक है, circle और उसकी asperse रेखा, यानि tangent line की जो common point होगा, उसे क्या बोलते हैं, अभी अभी मैंने आपको बताया था, इंगलीज में, point of contract ना, point of contract, उसे क्या बोलते हैं, बोलते क्या, उसका नाम ही हुई है, asperse bindu बोलते हैं, हिंदी में लिखोगे, asperse bindu, इंगलीज में लिखोगे, point of contact, point of contact, ओके, तो इस तरह से आपका question number ये दूसरा भी complete हो गया, लिख लीजिए चात्रों, कोई भी doubt है तो बताईए, हो गया, जल्दी करें, अगर अभी तक आपने PVR study channel को subscribe नहीं किया, तो तुरंद कर लें, और bell icon press करना न भूलें, जिससे कि आप free पढ़ सकें, घर बेटे पढ़ सकें, अगला चलते हैं बहुत जल्दी, सबर बना के रखिएगा, exam खोपड़ी पे है, कोई tension निलेना है, जितना पढ़ाया जा, revision करते रहो, बस आगे बढ़ते रहो, अगला question दिखाईए, तीसरा question, तीफरा question क्या कहता है, जरा ध्यान से देखना बाबू, क्या कहरा है, देख लो पढ़ लो, कहरा है, पांच सेंटीमेटर तरिज्या वाले, एक बृत्य के बिंदु पर, असपर्स रेखा PQ, केंद्र O से जाने वाली रेखा से, बिंदु Q पर इस प्रकार मिलती है, कि O Q 12 सेंटीमेटर है, तो PQ की लंबाई ग्यात कीजिए, ठीक है, चलिए, एक figure ड्रा करते हैं, जैसे ये बोल रहा है, पहले एक circle बनाएंगे, एक circle बनाने के बाद, से बना लेते हैं, टाइम ज्यादा नहीं, देखिया, आपके सामने मैंने चितर बना दिया है, अब इसमें जो आप से पूछ रहा है, PQ निकालना बहुत आफ़ान है, जैको बेटा कह रहा था, तरिज्या 5 सेंटीमेटर है, मैंने लिख दिया, और इसमें OQ की दूरी भी, लंबाई 12 सेंटीमेटर बोल रहा था, मैंने वो भी लिख दिया, अब इसमें तुम्हें क्या करना है, सिंपल में पाइथा गोरस परमिय लगा देना है, और PQ निकाल लेना है, जैसा कि दिख रहा है, यह आधार है, तो घटा करके ही निकलेगा, है ना, आप क्या लिखोगे, PQ का स्क्वाइर इक्वल, OQ स्क्वाइर माइनस O P स्क्वाइर, ठीक है, यहाँ पर साइड में कर दूँ में, लिख लीजिए, पाइथा गोरस की परमिय से, देटिंग सब लोग स्क्वाइर से लिख लीजिए, तो देखो बेटा, हमें PQ निकालना है, तो यह हो जाएगा, PQ का स्क्वाइर इक्वल, OQ का स्क्वाइर और माइनस O P का होड़िज्वाइर, ठीक है, O Q, यहनि 12 का होलिज्वाइर, माइनस यह 5 का होलिज्वाइर, 144 माइनस 25, इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई परशानी, नहीं न? खटा के देख लो 119 आएगा बटा ठीक है इनको थोड़ा इधर साइड में लाके मैं हल कर लूँगा तो PQ का whole square equal आएगा 119 यानि हम कह सकते हैं PQ equal आएगा under root 119 हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं 119 अगर आप option देखो तो option number D सही है जो question आप देख रहे हैं 14 तीसरा number इसमें D absence आई है ठीक है किसी के मन में कोई doubt है कोई भी तो बताइए नहीं न आगे बढ़ें जल्दी लिख लिजिए बच्चों आपका तीफरा question भी हो गया बहुत जल्दी करिए question screen से मैं हटा देता हूं हो गया न अगर आप नहीं समझे थे वीडियो को तोड़ा पीछे करके लिख लिजिए चलिए time हो गया done अगला question की तरफ आगे बढ़ते हैं उस तरह से फिर ये 10.1 खतम हो जाए जल्दी देखिए next ये 10.1 का last question है और बहुत आसान है बेटा स्क्रीन पर अगर आप ध्यान से देखो उपर साइड में तो आपको दिख रहा होगा कहरा कि एक ब्रित खींचिये मतलब एक सरकल आपको क्या करना है ड्रा करना है और पढ़ लिजी पूरा क्या कहरा है कि एक ब्रित खींचिये और दो एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचिये कि उन में से एक असपर्स रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो मतलब सिंपल सा है थोड़ा गुमार आईए सबसे पहले इसका मतलब यह है कि हम एक सरकल खींच लिए जो कि मैंने खींच लिया ठीक है में बेटा सरकल खींचने के बाद क्या कहता है खींचिये और दो दो बैर रुकना दो बोलनेंग बाद एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचिये थोड़ा अजीव टाइप का लिखा है ना तो एक कोई रेखा हम खींच लेते हैं मान लो मान लो हमन इंगलीज में मैं बोल देता हूं पहले तब फिर करता हूं सुनलों इंगलीज में करा ड्रा आ सरकल एंड तू लाइन पेरल लल्डू अगिबन line such that one is a tangent and one is the tangent and the other is a secant to the circle नोच में आया ना draw a circle and two line parallel to a given line such that one is a tangent and the other a secant to the circle तो यह मैंने खिंच लिया अभी इसके parallel दो line ऐसे खिंची जा सकती बेटा ऐसे ऐसे न कर रहा था एक असपर्स रेखा होनी चाहिए यानि tangent और एक secant होनी चाहिए तो इसके parallel भी हो जो line खिंची है तो यह हो सकती है tangent और secant भी हो तो यह हो सकती है ओके दन हो गया खतम इनके चाहो तो नाम भी लिख दो आप कुछ भी या ना लिखो तब भी कोई दिक्कत नहीं है इन रेखाओं को मैं मान लेता हूँ कि मैंने इनके नाम रख दिये हैं क्या क्या चलो मैंने मान लिया इनका नाम A था इनका नाम B था, इनका नाम C था बनाली जी हो गया हाँ, इसको अलग तरीके से भी कर सकते हो इधर लाइन भी आप ऐसे भी खिंच सकते थे जो लोग confusion में हो बेटा देखो आएसे भी तुम कर सकते हो, इसको इसमें कोई दिक्कत नहीं है ये भी सही है इसमें किनारे फे टाच होती जाएगी याद रखे, पीच में नहीं गुशनी चाहिए कटनी नहीं चाहिए ये ये भी सही है ये भी सही है, वो भी सही है, सब सही है इस तरह से बच्चों आपका 10.1 पूरा खतम हो गया बृत का आपका 10.1 चैप्टर ही खतम हो गया अब हम 10.2 में कुछ question है उनको करेंगे next class में अगर आपके मन में कोई doubt है तो आप comment करके बताइए अगर अभी तक आपने PVR study 3.0 और PVR study लहाबा चैनल को subscribe ने किया तो तुरंत कर लें और play store से PVR study app डाउनलोड करें और घर बैठे आराम से पढ़ सकें अगर आपका भी mathematics कमजोर है तो हम आपके लिए एक special calls लांच कियें अभी जल्दी में ही बिल्कुल zero label से math सिखाने वाला स्क्रीन पर आपको दिख रहा है नीचे दिये गए नंबरों पर contact करें कच्छ 10 वालों के लिए यह offer पूरे 31 जनुरी तक दे दिया गया है ठीक है तो आप जब चाहिए 31 जनुरी तक कर सकते हैं बिल्कुल zero label से सिखाते हैं अगर math में आपको कुछ भी नहीं आता ना इसमें आपको कच्छ 6 की math भी मिलेगी सब पूरा math मिलेगा एक तरप से one two all और doubt हो गयरा अलग से बताया जाएगा है ना अच्छा समपर करिए धन्यवाद